एक्जाम चाहे कोई सी भी हो अगर तुम्हें सलेक्ट होना है नौकरी पानी है तो उसके लिए आपको पढ़ाई इस तरह से करनी है कि एक्जाम में जो प्रेशन आएंगे वो प्रेशन अगर तुमको याद है तो तुम पेपर को सही से कर पाओगे और तुम्हारा सलेक्टन हो जाएगा इसलिए पढ़ाई इसी तरह से करें कि जैसा पेपर बनता है वैसी पढ़ाई होनी चाहिए दूसरी बात आप पढ़ाई इस तरह से करें कि आपको याद लंबे समय तक रहें और जो कन्फ्यूजन होता है वो किलियर हो जाए पढ़ाई इस तरह से करें नोट्स बनाए और मात्र थोड़ा सा पढ़े और थोड़ा सा पढ़ने से ही तुमारा बहुत सारा कवर हो जाए पढ़ाई इस तरह से पढ़ाई करें और ऐसी पढ़ाई करने से आप जैसे ही एक्जाम में बैठते हो और आपके सामने कोई प्रेशन आता है तो आप उसका तुरंत और आसानी से जवाब दे सकते हो तो पढ़ाई इस तरह से करो स्मार्ट स्टेडी करो धन्यबाद वीडियो को लाइक कर देना चैनल को सबिस्काइब कर देना पढ़ते रहो मेहनत करो सफलता एक दिन जरूर मिलेगी धन्यबाद